नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। आज बात होगी Sheohar की, Sheohar के इतिहास की, Sheohar के जातीय समीकरण की, सब कुछ बात होगी। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कि Sheohar में इस बार जो है 2024 के लोकसभा चुनाव में rjd की ritu jaiswal खड़ी हैं। उनके सामने जो है बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी है यानी lovely anand खड़ी हैं। ritu jaiswal ने पूरी ताकत झोंक दी है Sheohar लोकसभा सीट को जीतने के लिए। इधर जो है माँ बेटे सभी लोग मिल करके पिता यानी आनंद मोहन, बेटी सुरभि आनंद, बेटे चेतन आनंद और पत्नी lovely anand यानी lovely anand को जिताने के लिए ये सभी लोग पूरे Sheohar की जंग में उतर गए हैं और क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं लगातार। और ritu jaiswal आनंद मोहन पर हमला बोलती है, lovely anand पर बोलती है, यानी पूरे आनंद मोहन के परिवार पर हमला बोला जा रहा है। और उधर से आनंद मोहन भी बोलते हैं, lovely anand भी ritu jaiswal पर प्रहार करती हुई दिखाई देती हैं। लेकिन इन सब के बीच हम आपको Sheohar का थोड़ा सा इतिहास बता देते हैं कि Sheohar में कब कौन-कौन वहां पे सांसद रह चुका है। तो सबसे पहले बिहार के सबसे छोटे जिले Sheohar को शिव की नगरी कहा जाता है। जी हाँ, बिहार का यह सबसे छोटा जिला है Sheohar, जिसे शिव की नगरी कहा जाता है। इस लोकसभा सीट पर Rajput जाति का दबदबा रहा है। अब तक यहां से 10 सांसद बने हैं। इसमें 7 सांसद Rajput जाति से रहे हैं, जबकि 2 वैश्य और 1 मुस्लिम सांसद बने हैं। इस बार का चुनाव भी दिलचस्प होने वाला है। यहां से बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी lovely anand दावा ठोक रही हैं। उनके बेटे चेतन आनंद भी इसी क्षेत्र से विधायक हैं। इससे पहले भी lovely anand चुनाव लड़ चुकी हैं। हालांकि ये सीट एनडीए में किसके खाते में जाएगी ये अभी तय नहीं है। Sheohar को क्रांतिकारियों की भूमि भी कहा जाता है। Sheohar को क्रांतिकारियों की भूमि होने का भी गौरव मिला हुआ है। स्वाधीनता की लड़ाई के दौरान 1942 में जिले के तरियानी छपरा के सपूतों की गोरे सिपाहियों से भिड़ंत हो गई थी। सभी शहीद हो गए थे। शहीदों के नाम स्मारक पर अंकित भी हैं। राजनीतिक प्रतिनिधित्व की बात करें तो Sheohar के 2 सांसद रामदुलारी सिन्हा और हरिकिशोर सिंह को राज्यपाल बनने का गौरव हासिल है। Sheohar को जिला बनाने का श्रेय रघुनाथ झा को है। उन्होंने 5 प्रखंडों की धरती को जिला बनवाया था। वैसे तो कांग्रेस ने इस लोकसभा सीट पर 6 बार अपना कब्जा जमाया, लेकिन अब यहां से लगातार 3 बार भाजपा जीतते आ रही है। Sheohar राजपूतों के लिए बहुमूल्य सीट माना जाता है, लेकिन ये सीट फिलहाल वैश्य समाज के कब्जे में है। यहां से बड़े-बड़े दिग्गज और बाहुबली नेता सांसद बन चुके हैं। रमा देवी बीजेपी के टिकट पर 3 बार से सांसद रही हैं। वर्तमान में रमा देवी बीजेपी के टिकट पर 3 बार से यहां पे सांसद रह चुकी है। हालांकि इस बार उनके चुनाव नहीं लड़ने की चर्चा थी। बीजेपी जिलाध्यक्ष जो है उन्होंने कहा था कि यहाँ भाजपा की सीट है और भाजपा ही चुनाव लड़ेगी। हालांकि इस बार रमा देवी को टिकट नहीं मिला है, उनका पत्ता कट गया है और जदयू ने यानी बीजेपी ने इस सीट को सेक्रीफाइस कर दिया और वहां जदयू को यह सीट दे दी है। यानी जदयू से ही lovely anand कैंडिडेट हैं जो Sheohar लोकसभा सीट का चुनाव लड़ रही हैं। तो दो बार चुनाव जीतने वाला राजद का भी दबदबा रहा है यहाँ पे। महागठबंधन की बात करें तो इस सीट से मात्र दो बार चुनाव जीतने वाला राजद भी इस सीट पर दबदबा बनाए है। राजद ने इस बार ritu jaiswal पर भरोसा जताया है। ritu jaiswal को Sheohar लोकसभा सीट से चुनाव लड़ाया जा रहा है। बता दें कि इस लोकसभा क्षेत्र में तीन जिलों का मिश्रण है। Sheohar लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत कुल छह विधानसभा क्षेत्र आते हैं। सीतामढ़ी में रीगा और बेलसंड, पूर्वी चंपारण में मधुबन, चिरैया और ढाका, जबकि Sheohar जिले में Sheohar विधानसभा क्षेत्र शामिल है। 1977 को छोड़ दे तो लगातार उन्नीस सौ चौरासी तक कांग्रेस ने ही यहां शासन किया। Sheohar शुरू में मुजफ्फरपुर उत्तर पश्चिम सीट के रूप में जाना जाता था, बाद में इसका नाम पुपरी रख दिया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में लोकसभा के पहले चुनाव में सीट से जुगल किशोर सिन्हा ने जीत दर्ज की थी। वे फ्रीडम फाइटर थे और क्षेत्र में लोकप्रिय थे। अगले चुनाव में नाम बदलने के साथ ही सांसद भी बदल गए। पुपरी नाम होने पर यहां से कांग्रेस पार्टी के दिग्विजय सिंह ने जीत दर्ज की थी। बाद में उम्मीदवार जरूर बदलते रहे, लेकिन क्षेत्र पर कब्जा कांग्रेस का ही रहा है। उन्नीस सौ सतहत्तर को छोड़ दें तो लगातार उन्नीस सौ चौरासी तक कांग्रेस ने ही यहां शासन किया है। उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में फिर कांग्रेस का दौर लौटा है यहाँ। आपातकाल के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर के चुनाव में यहाँ से जनता पार्टी के ठाकुर गिरजानंदन सिंह सांसद बने। तीन साल बाद ही उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में फिर यहां कांग्रेस का दौर लौट आया। रामदुलारी सिन्हा दूसरी बार सांसद बनी। उन्नीस सौ चौरासी में भी कांग्रेस से रामदुलारी सिन्हा ही सांसद बनी। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी और इक्यानवे दोनों बार जनता दल के हरि किशोर सिंह को सफलता मिली। छियानवे में समता पार्टी के आनंद मोहन सिंह यहां से निर्वाचित हुए। अगले चुनाव उन्नीस सौ अंठानवे में ऑल इंडिया राष्ट्रीय जनता पार्टी के टिकट पर फिर से आनंद मोहन सिंह विजेता बने। उन्नीस सौ निन्यानवे के चुनाव में लालू यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल से मोहम्मद अनवरुल हक विजयी रहे। दो हज़ार चार के चुनाव में भी उनकी पार्टी को जीत मिली और सीताराम सिंह यहां से सांसद बने। दो हज़ार नौ से बड़ा बदलाव हुआ है यहाँ और यहाँ से बीजेपी की उम्मीदवार रमा देवी लगातार तीन बार से निर्वाचित होते आ रही हैं। रमा देवी पूर्व मंत्री बृजबिहारी प्रसाद की पत्नी है। बृजबिहारी प्रसाद आईजीएमएस गोलीकांड में मारे गए थे। फिलहाल इस सीट पर भाजपा से रमा देवी और राणा रणधीर सिंह का नाम चल रहा था, लेकिन जेडीयू के आनंद मोहन सिंह की पत्नी lovely anand भी टिकट लेने में लगी थी। अब उन्हें टिकट वहां से मिल भी गया है। तो अब ये लड़ाई भी बहुत ही दिलचस्प है, क्योंकि अब Sheohar में ritu jaiswal हैं और उनके सामने जो हैं lovely anand हैं, जो बाहुबली की पत्नी भी रह चुकी हैं और वहां से आनंद मोहन दो बार यहां से सांसद भी रह चुके हैं। तो इसलिए लड़ाई बड़ी टफ है। हालांकि ritu jaiswal भी कम नहीं है, वो भी जो है मैदान में कूद चुकी हैं और चुनावी दौरा लगातार कर रही हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। आपको क्या लगता है Sheohar किसके खाते में जाने वाला है, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं। और अभी के लिए बस इतना ही। darsh news को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।